तो दोस्तो Recycle Bin भाई ये क्या है भाई नया फीचर है तो ये भी पहले चाइना को ही मिलेगा या भाई चाइना यूजर को मिलते हैं फीचर और हमें मिलते हैं बग नहीं भाई इंडिया तो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी एक नई वीडियो में तो गैलरी एप में हमें बहुती जल्द एक निव इंटरफेस रिसाइकल बिन एंड स्काइ फिल्टर का फीचर बहुती जल्द देखने को मिलेगा मियूर 11.1 सीरीज में तो दोस्तो सारी इंफोर्मेशन इस वीडि एप में जाते हैं तो यहां पर आप कोई भी पिक्यर या वीडियो डिलीट एक बार कर देते हैं तो वो पर्मणेश डिलीट हो जाती है अगर अपने क्लาउड के सात संक नहीं किया हुआ है तो दोस्तों आप उसे रिकावर नहीं कर सकते recover करने के लिए आपको third party application की जरूरत पढ़ती है पर दोस्तो अब यहाँ पर जो information निकल का सामने आ रही है वो यह है कि MIUI 11.1 series में हमें new gallery app देखने को मिलेगी जिसका new interface हमें देखने को मिलेगा कुछ इस परकार का यहाँ पर कुछ pictures दिखाई गई है यहाँ पर grid size जो है अब हमें gallery app में देखने को मिलेगी और दोस्तो यहाँ पर recently deleted यानकी trash तो यहाँ पर MIUI 11.1 series में हमें वो trash bin देखने को मिलेगा जैसे कि अगर आपने कोई picture delete कर दी है तो वो कुछ दिन के लिए trash bin में पढ़ी रहेगी लोकली तो आप उसे restore कर पाएंगे तो थोड़े दिन के बाद वो automatically delete हो जाएगी तो दोस्तो यहाँ पर यह information निकल कर सामने आ रही है और यहाँ पर कुछ pictures भी दिखाई गई है यह चाइना में ही पहले आएगी दोस्तो आपको मालूम ही है सब कुछ चाइना में ही पहले आता है उसके बाद ही global में आता है उसके बाद दोस्तो sky filter and new sky filter हमें देखने को मिलेंगे अभी जो है वो six already आते हैं कुछ devices में सभी devices में तो नहीं है पर दोस्तो कुछ devices में जो है ओरडी six sky filters देखने को मिलते हैं पर दोस्तो यहां पर यह information leak होई है कि यहां पर जो है already internal testing में यह सभी features जो है वो test किये जा रहे हैं और हमें MIUI 11.1 series में यह सभी features देखने को मिलेंगे अभी devices के बारे में तो नहीं पता पर MIUI 11.1 series जो है वो इंडिया में February के महीने से शुरू होने वाली है तो धीरे धीरे जो है वो सभी devices में आएंगी पर दोस्तो अभी के लिए यहां पर यही एक information निकल कर सामने आ रही है तो दोस्तो यह सारी information थी यहां पर recycle bin and new gallery app के बारे में तो hopefully आपको यह video पसंद आई होगी तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही